संजय की उम्र 19 साल की थी जब उसकी बड़ी बहन काजल की शादी हुई थी। सब बहुत खुश थे, लेकिन शादी के दो हफ़्ते बाद ही संजय के पापा की हार्ट अटैक से मौत हो गई थी। घर में मातम छा गया था। बेचारी उर्मिला अब विधवा हो गई थी। हे भगवान, इन्हें क्यों छीन लिया? मुझे मार देते इनकी जगह। अब क्या होगा हमारा? हे भगवान, मम्मी, मेरी शादी होने के बाद ही ये सब हुआ है। लगता है मेरी शादी ही शुभ नहीं है।
नहीं नहीं दीदी, ऐसे मत कहो, प्लीज़।
अब घर कौन चलाएगा? मेरा तो बेटा भी छोटा है।
मम्मी आप दुखी मत हो, मैं बहुत मेहनत करूँगा, मैं काम करूँगा।
उर्मिला के परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट गया था। तभी कुछ रिश्तेदार उन्हें संभालते हैं। खैर, वक्त के साथ धीरे धीरे घाव भरने लगते हैं। वहीं संजय पढ़ाई छोड़कर अब जूस का ठेला लगाने की बात करता है।
मम्मी अब घर में आप और मैं ही रह गए हैं, दीदी अपने ससुराल में है। भगवान करे उन्हें अब कोई समस्या ना आए।
बेटा, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा कि तू पढ़ाई छोड़कर जूस का ठेला लगाने का सोच रहा है। तू ये सब मत कर।
नहीं मम्मी, देखना, मैं खूब मेहनत करके आगे तक जाऊँगा। भगवान मेरा इम्तिहान ले रहे हैं।
नहीं नहीं बेटा, तू रहने दे। मैं लोगों के घरों में काम कर लूँगी। तू पढ़ाई कर ले।
नहीं मम्मी, आपको मेरी कसम, आपको मैं लोगों के घरों में झाड़ू पोंछा नहीं करने दूँगा। आप घर पर आराम से रहो, मैं सब कर लूँगा।
संजय जैसे तैसे करके जूस के ठेले का इंतज़ाम कर लेता है और एक पार्क के बाहर ठेला लगाना शुरू कर देता है। उसी के साथ वहाँ पर छोले कुलचे और सब्ज़ी के ठेले भी लगते थे। तो रात के वक्त संजय घर आता है। बेटा, कैसा रहा आज का दिन? बहुत थक गया होगा ना?
नहीं नहीं मम्मी, बिल्कुल भी नहीं थका। सच कहूँ तो बहुत अच्छा रहा, दस ग्राहक आए थे आज।
अच्छा, लेकिन बेटा, ठेला लेकर आना, लेकर जाना कितना मुश्किल है। मैं अभी भी कह रही हूँ, तू ये काम छोड़ दे।
नहीं मम्मी, आपका बेटा निकम्मा नहीं है। देखना, मैं इसी ठेले से कितनी कमाई करूँगा, आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी और ना ही दीदी को दिक्कत आने दूँगा।
भगवान तुझे हमेशा खुश रखे बेटा, बहुत मेहनती है तू। तभी उर्मिला अपने बेटे के हाथ पकड़ती है और देखती है कि उसके हाथों में फफोले हो गए थे। वो रोते हुए अपने बेटे को गले लगा लेती है। देख तो मेरे बेटे के हाथ कैसे हो गए हैं।
मम्मी, अब मुझ पर ज़िम्मेदारी आ गई है, ये सब करके आप मुझे कमज़ोर मत करो प्लीज़।
अच्छा ठीक है, तू बैठ जा, मैं खाना लेकर आती हूँ, तब तक हाथ मुँह धो ले। बेचारी उर्मिला अपने बेटे को मेहनत करते देख बहुत दुखी थी, लेकिन संजय काम से जी चुराने वाला नहीं था। कम उम्र में भी उसने सारी ज़िम्मेदारी ले ली थी। कुछ दिनों बाद संजय की बहन काजल मायके में आती है और वो काफ़ी खुश थी। आ गई बेटा, तेरा भाई तो काम पर गया हुआ है। कोई बात नहीं मम्मी, रात में मिल लूँगी। कितनी मेहनत कर रहा है ना संजय भी? हाँ बेटा, और साथ ही उसकी मेहनत का फल भी मिल रहा है। ताजी रोटी जितना तो कमा ही रहे हैं। अच्छी बात है मम्मी, और आप बेफिक्र रहो, मैं भी अपने ससुराल में बहुत खुश हूँ। अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है बेटा। हाँ मम्मी, मेरी सास बहुत अच्छी है, मेरा बहुत ध्यान रखती है और हम दोनों मिलकर ही घर का काम करते हैं। भगवान करे ऐसा ही चलता रहे सब, किसी की तुझे। लेकिन नज़र तो मानो लगने ही वाली थी, क्योंकि दो ही महीने बाद काजल की सास की मौत हो जाती है और अपनी सास के जाने से काजल बहुत दुखी थी।
खैर, होनी को कौन टाल सकता है। देखते देखते एक साल और बीत जाता है। संजय का काम भी जम गया था और वहीं आसपास के ठेले वाले उसके दोस्त बन गए थे। देखते ही देखते दो साल बीत जाते हैं। संजय उस दिन थोड़ा लेट हो गया था। वो दूर से देखता है कि उसका कुलचे वाला दोस्त एक लड़की के साथ बहस कर रहा था। जब मैंने आपको बोल दिया कि मैं आपको पैसे दे दूंगी तो आपको मेरी बात समझ में नहीं आ रही क्या?
ऐसे कैसे मैं समझ लूं? आपने मेरे कुलचे खा लिए और पैसे तक नहीं दे रही, कमाल है।
मुझे नहीं पता था कि मेरे पास कैश नहीं है। कह तो रही हूँ कि ऑनलाइन पेमेंट कर देती हूँ, तो वो मान ही नहीं रहे आप।
मैडम, मुझे ये सब चलाना नहीं आता। इतनी समझ होती तो यहाँ मैं कुलचे का ठेला नहीं लगा रहा होता।
तो अब मैं क्या करूँ? या तो इंतजार कर लो, मैं घर जाकर पैसे ला देती हूँ। न जाने मैं आज पर्स कैसे भूल गई।
ये सब बहाने हैं, आप जैसे बहुत आते हैं जो फ्री में कुलचा खाने के लिए ऐसे नौटंकी करते हैं।
मैं आपको नौटंकी वाली दिखती हूँ? मेरा स्टैंडर्ड तो देखिए। अपनी स्कूटी लेकर आई हूँ, ये स्कूटी यहाँ छोड़ जाती हूँ, विश्वास नहीं है तो।
मुझे तो मेरे कुलचे के पैसे चाहिए बस। मैं आपकी स्कूटी का क्या करूंगा? कल को चोरी का इल्जाम तो मुझ पर ही लगेगा ना।
कैसा बेवकूफ कुलचे वाला है।
मैडम, जुबान संभाल कर बात करो। गरीब हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ भी बोलती रहोगी।
तभी संजय बीच बचाव के लिए उनके पास आता है।
अरे यार क्या हो गया रवि, क्यों बहस कर रहा है मैडम से?
देखो ना, मैं आज अपना पर्स गलती से घर भूल आई हूँ, मेरे पास कैश नहीं है, पर मैंने यहाँ पहले कुलचा खा लिया।
यार ये ऐसे ही बहाने बना रही है। जब इसके पास पैसे नहीं थे तो कुलचा क्यों खाया इसने?
कह तो रही हूँ ना, गलती से रह गया घर पर। मेरे पास ही होता है पर्स, मेरी स्कूटी में ही होता है, आज नहीं है।
तो क्या हो गया, मैडम पैसे दे जाएंगी बाद में।
वही तो मैं इनसे कह रही हूँ।
नहीं, मुझे पैसे तो अभी चाहिए।
अच्छा चल छोड़, मैं दे देता हूँ मैडम की जगह पैसे।
क्यों? तू क्यों ज्यादा दानवीर बन रहा है? तेरे से मैं कोई पैसे वैसे नहीं लेने वाला।
और मैं उनको ऑनलाइन का बोल रही हूँ, इनके पास है ही नहीं गूगल पे। मैं आपको कर देती हूँ अगर है तो।
हाँ ऐसे कीजिए, आप मुझे ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिए, ये तो ठीक है ना?
हाँ ये ठीक है, पैसे तो मैडम ही देगी, भले ऑनलाइन दे या कैश।
ठीक है, मैं इनको कर देती हूँ, इनसे ले लेना। दिमाग खराब करके रख दिया मेरा।
मेरा तो आपसे भी ज्यादा हिला है दिमाग।
शांत हो जाइए मैडम, और रवि तू भी, गरीबी में कई बार दिमाग ऐसे ही हिल जाता है।
आप अपना क्यूआर कोड दीजिए, मैं पेमेंट कर देती हूँ।
मैडम मेरे ठेले पर लगा हुआ है, आइए स्कैन कर लीजिए, पास में है।
तो लड़की संजय के ठेले के पास जाती है। ओह अच्छा, तो तुम जूस का ठेला लगाते हो?
जी मैडम, आप जूस पीना चाहोगी क्या?
हाँ, सोच रही हूँ पी लूं, दिमाग गर्म हो गया है मेरा।
<laughs> अच्छा अभी आपके लिए अच्छा सा जूस बनाता हूँ, मिक्स फ्रूट वाला।
ठीक है, और कितने हुए? जूस के भी बता दो, मैं पेमेंट कर देती हूँ।
जूस के साठ रुपए हो गए मैडम।
तो लड़की उसके ठेले पर लगे हुए क्यूआर कोड से पेमेंट कर देती है और साथ ही उसके ठेले की फोटो भी ले लेती है, जिस पर संजय का नंबर भी लिखा हुआ था। और जूस पीकर लड़की वहां से चली जाती है।
अगले दिन वही लड़की जूस पीने के लिए किसी दूसरी दुकान पर जाती है। भैया, एक मिक्स फ्रूट जूस बना दो अच्छा सा।
अभी बनाता हूँ मैडम।
और वो जूस बनाकर देता है, लेकिन जूस बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। बिल्कुल भी अच्छा जूस नहीं बनाया है, लगता है बासी फ्रूट डाल दिए हैं।
नहीं, ठीक थे फ्रूट तो।
दोबारा आऊँगी भी नहीं तुम्हारी दुकान पर। हाँ, पैसे कितने हो गए?
मैडम सौ रुपए हो गए।
क्या तुम सौ रुपए का इतना गंदा जूस दे रहे हो? और कल मैं साठ रुपए में मिक्स फ्रूट जूस पीकर आई हूँ। ठगते हो लोगों को? हाँ,
नहीं नहीं मैडम, नहीं मिलता इतना सस्ता, कहीं भी पता कर लो।
देखना, सभी को कहूँगी, कोई नहीं आएगा तुम्हारी दुकान पर, ठग कहीं के। दो दिन बाद वही लड़की वापस संजय के ठेले पर जूस पीने आती है।
मैडम आप आइए, कैसी हैं?
बढ़िया जूस बना दो, एक गिलास यहीं और दो गिलास पैक कर दो।
ठीक है मैडम।
हाँ बिल्कुल वैसे ही बनाना। और तुम्हें पता है, उस दिन मैं बाजार में जूस पीने गई थी, सौ रुपए का एक गिलास दिया, वो भी इतना गंदा।
बड़े दुकानदार तो ऐसे ही होते हैं, हम ठेले वाले ज्यादा रेट नहीं लेते हैं मैडम।
क्यों नहीं लेते? लेने चाहिए, तुम ज्यादा अच्छी चीज देते हो।
नहीं नहीं मैडम, अगर हम भी ज्यादा पैसे लेंगे तो लोग आएंगे ही नहीं।
डरना नहीं चाहिए किसी भी चीज से। वैसे तुम देखने में तो अच्छे भले घर के लगते हो।
हाँ, लेकिन कुछ हालात खराब हो गए थे तो मुझे ये काम करना पड़ा।
ओ अच्छा। तो अब वो लड़की अक्सर संजय के ठेले पर आती रहती थी, कभी कार पर तो कभी स्कूटी पर। वहीं उन दिनों संजय की बहन काजल भी अपने मायके में रहने के लिए आई हुई थी। संजय, आज जल्दी आ जाना, रात को तुम्हारे लिए कुछ स्पेशल खाना बनाऊंगी।
अच्छा ठीक है, साढ़े सात से आठ बजे के बीच तक आ जाऊंगा।
ठीक है। संजय काम पर चला जाता है। शाम के वक्त पाँच बजे वो लड़की जूस पीने के लिए आती है। इस बार वो कार पर आई थी। अब तो थोड़े टाइम में सर्दियां आ रही है, लगता है तुम्हारा काम भी कम हो जाएगा।
नहीं नहीं मैडम, काम तो पूरे साल चलता है, जैसे जैसे सीजन बदलता है वैसे वैसे फ्रूट भी बदल जाते हैं।
अच्छा हाँ, ये तो है ही। तभी संजय का फोन बजता है। वो उसकी माँ का फोन था। वो घबराई हुई थी फोन पर। बेटा जल्दी से घर आ जाओ, जल्दी।
मम्मी हुआ क्या है बताओ ना, आप घबराई हुई क्यों हैं?
बेटा जल्दी घर आ जा बस। संजय घबरा जाता है और जूस बीच में ही छोड़ देता है और सामान समेटने लगता है। अरे क्या हुआ, तुम इतना हड़बड़ी में क्यों हो?
पता नहीं मैडम, मम्मी का फोन आया, मुझे जल्दी से घर जाना होगा। मुझे माफ कर दीजिए, आज मैं आपको जूस नहीं दे सकता।
लेकिन हुआ क्या है?
मुझे नहीं पता, जल्दी से जाना होगा।
वहीं संजय अपने साथ वाले दोस्त को इशारा करके ठेला संभालने के लिए कहता है और खुद पैदल भागकर जाने लगता है। पैदल कहाँ जा रहे हो, कब तक पहुंचोगे? मैं कार लाई हूँ, मेरे साथ चलो।
लेकिन मैडम आपकी कार में मैं।
अरे तुम चलो ना, क्या दिक्कत हुई है, मैं लेकर चलती हूँ। संजय उस लड़की की कार में बैठ जाता है और वो संजय के घर की तरफ जाने लगता है। वो घबराया हुआ था और लड़की उसकी परेशानी देखकर हैरान थी। संजय और वो लड़की जल्दी से घर में जाते हैं। लड़की देखती है कि उसका घर ज्यादा बड़ा नहीं था, सिर्फ जरूरत के ही सामान थे।
वहीं संजय अपनी माँ के पास जाता है, जहाँ काजल दर्द से कराह रही थी। बेटा देखना, काजल को बहुत तकलीफ़ हो रही है।
क्या हुआ दीदी को? दर्द कैसे हो गया?
पता नहीं, जल्दी से इसे हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। तभी वो लड़की भी अंदर आ जाती है। बेटा, ये कौन है?
ये सब बाद में बताऊँगा। मैडम, पहले दीदी को हॉस्पिटल लेकर चलते हैं।
तो सभी कार में बैठकर हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं। डॉक्टर साहब, देखिए ना मेरी बेटी के पेट में बहुत दर्द हो रहा है, न जाने क्या हो गया है।
चिंता मत कीजिए, हम चेक करते हैं। प्लीज़ मेरी दीदी को ठीक कर दो। हाँ हाँ डोंट वरी.
काजल का चेकअप होता है और पता लगता है कि उसे फ़ूड पॉइजनिंग हो गई थी।
चिंता करने की कोई बात नहीं है, सिर्फ़ फ़ूड पॉइजनिंग हुई है, दो तीन घंटे में आप घर ले जाना उनको।
शुक्र है भगवान का, मैं तो बहुत ही घबरा गई थी।
हाँ मम्मी, मैं भी बहुत घबरा गया था।
चलो अब तो ठीक हो गई दीदी, अब चिंता वाली कोई बात नहीं है।
हाँ मैडम, आपकी वजह से हम टाइम पर पहुँच गए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
हाँ बेटी, वैसे तुम कौन हो बेटा?
मम्मी, ये मैडम मेरे ठेले पर जूस पीने आती हैं। आज भी आई और उसी वक्त आपका फ़ोन आ गया था।
अच्छा हाँ आंटी जी, मैंने ही संजय को बोला था कि मैं कार पर जल्दी से पहुँचा दूँगी। हाँ बेटा, बहुत अच्छा किया। वैसे तो हमें बहुत वक्त लग जाता, बेचारी काजल तड़पती रहती। वैसे तुम्हारा नाम क्या है बेटा? जी मेरा नाम सलोनी है आंटी जी।
मैं तो आपसे आपका नाम पूछना ही भूल गया।
कोई बात नहीं। सलोनी ये देखकर काफ़ी इम्प्रेस हो गई थी कि संजय अपने परिवार की इतनी फ़िक्र करता था। तभी सलोनी के पास उसके पापा का फ़ोन आता है, कॉल पर।
सलोनी बेटा, क्या बात है? रात होने को आई है और तुम घर नहीं आई हो।
वो पापा कुछ इमरजेंसी आ गई थी तो मैं लेट हो गई, मैं आ जाऊँगी थोड़ी देर में।
सब ठीक तो है ना बेटा? कहो तो मैं आ जाता हूँ।
नहीं नहीं पापा, सब ठीक है, आपको घर आकर सब बताऊँगी, अभी मुझे आने में दो घंटे और लगेंगे।
ठीक है बेटा, ज़रूरत हो तो कॉल करना मुझे।
ओके। सलोनी फ़ोन रख देती है। बेटा, तुम्हारे पापा का फ़ोन है, तुम घर चली जाओ, लेट हो रहा है, संजय तुम्हें छोड़ आता है। नहीं, मैंने पापा को बोल दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों को घर ड्रॉप करके ही घर जाऊँगी।
नहीं मैडम, प्लीज़, इतना कष्ट मत कीजिए आप हमारे लिए। वैसे भी आपने बहुत किया है।
आप सबकी हेल्प करके मुझे अच्छा लग रहा है। कुछ देर में काजल भी ठीक हो जाती है और सभी उसके पास जाते हैं। काजल भी सलोनी से मिलकर खुश थी। थोड़ी देर में सलोनी की कार में सभी लोग घर वापस आ जाते हैं।
मैडम, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा है, मैं आपका एहसान कैसे चुकाऊं?
ऐसी बात बोलकर मुझे क्यों शर्मिंदा कर रहे हो? अच्छा, अब मैं घर चलती हूँ, आठ बज गए हैं। ठीक है बेटा। सलोनी अपने घर आ जाती है। वहीं उसके मम्मी पापा उसका इंतज़ार कर रहे थे। बेटा, क्या बात है, बड़ी लेट हो गई आज।
हाँ बेटा, क्या हुआ था? अब बताओ।
हाँ मम्मी, वो मैं जूस पीने जाती हूँ ना, उस लड़के के घर में कोई प्रॉब्लम हो गई थी तो मुझे जाना पड़ा।
अच्छा
सलोनी उन्हें सारी बात बताती है।
अच्छी बात है, लेकिन ऐसे लोगों के भी ज़्यादा भी क्लोज नहीं होना चाहिए, लिमिट में ही रहना चाहिए।
हाँ पापा, ऐसा तो कुछ नहीं है, बस मैं तो उनकी मदद करके घर आ गई।
हाँ, ये गरीब लोगों का कुछ पता नहीं होता, कभी उंगली पकड़ाओ और पूरा हाथ ही पकड़ ले।
हाँ बेटा, थोड़ा बच कर ही रहना, ये मुँह के मीठे होते हैं। हाँ मम्मी पापा, आप चिंता मत करो, मैं संभल कर ही रहती हूँ। लेकिन सच्चाई तो कुछ और ही थी, क्योंकि सलोनी अब संजय से प्यार करने लगी थी। संजय का व्यवहार और परिवार के लिए उसकी फ़िक्र देखकर सलोनी इम्प्रेस हो गई थी। रात के एक बजे तक सलोनी को नींद नहीं आ रही थी। कितना अच्छा लड़का है संजय, मैं तो पहले दिन से उसे इम्प्रेस हो गई। मेरे लिए उस कुलचे वाले से लड़ा और अपनी मम्मी और बहन की कितनी केयर करता है, मेरी भी करेगा। सलोनी अब आधी रात तक संजय के बारे में ही सोच रही थी और मुस्कुरा रही थी। मुझे लगता है मुझे उससे प्यार हो गया है और मुझे उसे अपने दिल की बात बतानी चाहिए। रात के तीन बजे सलोनी उसे कॉल करती है, लेकिन संजय कॉल नहीं उठाता। अगले दिन सलोनी उससे बात करने के लिए उसके पास जाती है, लेकिन वो हैरान थी कि आज वहाँ संजय का ठेला था ही नहीं। अरे ये क्या, आज संजय आया ही नहीं? घर जाकर देखती हूँ। सलोनी संजय के घर जाती है और देखती है कि घर पर ताला लगा हुआ था। सलोनी और ज़्यादा परेशान हो जाती है। ये क्या, यहाँ भी ताला लगा है, काम पर भी नहीं गया, आखिर गया कहाँ? फ़ोन करके पूछती हूँ। सलोनी उसे फिर से फ़ोन करती है। इस बार संजय फ़ोन उठा लेता है। कॉल पर,
हेलो, कौन?
कहाँ हो तुम, आज आए क्यों नहीं?
मैडम, ये आप हैं?
हाँ हाँ मैं ही हूँ।
और रात को तीन बजे भी इसी नंबर से कॉल आई थी।
वो गलती से लग गई थी।
अच्छा, आप जूस पीने आई होंगी, है ना?
हाँ तभी तो पूछ रही हूँ, मैं आई थी जूस पीने, पर तुम तो हो ही नहीं यहाँ।
अ, वो मैडम, मैं आज मम्मी और दीदी के साथ किसी मंदिर में दर्शन करने आया हुआ था। हाँ, कल आ जाऊँगा मैं।
अच्छा ठीक है। सलोनी फ़ोन रख देती है। असल में वो फ़ोन पर अब और कोई बात नहीं करना चाहती थी। उसने सोच लिया था कि जो भी बात होगी मिलकर ही होगी। कल तो फाइनली मैं संजय के सामने अपने प्यार का इजहार करके ही रहूँगी। बहुत खुश हूँ मैं। और वो गाना गुनगुनाती हुई झूमती हुई घर पहुँच जाती है और देखती है कि वहाँ उसके पापा के बिज़नेस पार्टनर और उनका बेटा बैठे हैं। ओ हेलो अंकल, हेलो साहिल।
बेटा आओ, बैठो यहाँ।
नहीं पापा, अभी मेरा बिज़नेस के बारे में बात करने का कोई मन नहीं है। प्लीज़, अभी मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ, बाद में बैठूँगी।
अरे बैठो तो सही, बिज़नेस की बात नहीं कर रहे हैं। हाँ सलोनी बेटा, कुछ और बात करनी है।
तो सलोनी उनके बीच में बैठ जाती है।
सलोनी बेटा, साहिल को तो तुम जानती ही हो और गुप्ता अंकल से हमारी पुरानी जान पहचान है।
हाँ तो
तो हम सोच रहे थे कि हमारा जो बिज़नेस रिलेशन है उसे हम अच्छे रिश्ते में बदल दें।
क्या मतलब है, आप चाहते हैं कि मैं साहिल से शादी कर लूँ?
बिल्कुल, मैं भी यही चाहता हूँ कि हम दोनों शादी कर लें।
सलोनी ये बात सुनकर चिढ़ जाती है। हाँ मुझे पता है तुम क्या चाहते हो। अभी तो तुम मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर कमेंट्स मैसेजेस करते रहते हो ना?
ये क्या बोल रही हो बेटा?
और क्या तो पापा, मुझे बार बार फेसबुक इंस्टाग्राम पर मैसेज करता रहता है, मेरा नंबर मांगता रहता है, और आप चाहते हो ऐसे डेस्पो लड़के से शादी करूं?
सलोनी बेटा, ये क्या तरीका है बात करने का?
अपने बिजनेस को बिजनेस तक रखिए, हमारे घर में ज्यादा दखल अंदाजी करने की जरूरत नहीं है, और साहिल जैसे लड़के से तो कभी शादी ना करूं।
तुम ज्यादा बोल रही हो।
सलोनी, मुझे तुम्हारा तरीका बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। ऐसे बात करते हैं बड़ों से, हाँ?
मुझे यहाँ नहीं बैठना, मैं जा रही हूँ। सलोनी गुस्से से अपने कमरे में चली जाती है। वहीं सलोनी के पापा को अपने बिजनेस की चिंता होने लगती है।
ये सब क्या है यार, कैसे बात कर रही है आपकी बेटी? यार बहुत बिगड़ गई है, इसे तो मैं अच्छे से समझाऊंगा, आप चिंता मत करो।
हाँ अंकल, आजकल फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी अजीब अजीब पोस्ट करती रहती है, थोड़ा संभाल कर रखो इसको। खैर, मुझे भी ऐसी लड़की से शादी करने का कोई शौक नहीं है।
चलो जो भी है, इससे हमारे बिजनेस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, मैं उम्मीद करता हूँ। हाँ, बिजनेस पर क्यों फर्क डालेंगे, ऐसे बच्चों के चक्कर में तो हमारा ही नुकसान होगा।
वहीं उनके जाने के बाद सलोनी के पापा सलोनी को खूब डांटते हैं, लेकिन सलोनी पर कोई असर ही नहीं हो रहा था, क्योंकि उसे तो संजय के बारे में सोचने से ही फुर्सत नहीं मिल रही थी। बस अब जल्दी से कल की सुबह आए और मैं जल्दी से अपने प्यार का इजहार करूं, इंतजार ही नहीं हो रहा मुझसे तो अब। अगली सुबह संजय के वहां आने से पहले ही सलोनी पार्क के बाहर जाकर खड़ी हो जाती है और संजय के आने का इंतजार करती रहती है। इंतहा हो गई इंतजार की, आईना कुछ खबर मेरे यार की, है हमें ये यकीन। इतने में उसे संजय ठेले के साथ आता हुआ दिखाई देता है। संजय पास आता है तो सलोनी को देखकर हैरान हो जाता है।
अरे मैडम, आप इतनी सुबह आ गए जूस पीने के लिए?
हाँ, मैंने सोचा तुम्हारी पहली ग्राहक बनूं।
<laughs> अच्छा बस दो मिनट दीजिए, अभी बनाकर देता हूँ।
ओफो, तुम भी ना पूरे बुद्धू हो, मैं कुछ बात करने आई हूँ।
बात और मुझसे? हाँ बताइए, बताइए ना।
देखो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुमसे शादी करना चाहती हूँ। ये बात सुनकर संजय की आंखें फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि उसे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि सलोनी जैसी सुंदर और अमीर घर की लड़की उसे ये सब कहेगी। सलोनी से इस तरह की बात सुनकर संजय को लगता है कि शायद सलोनी मजाक कर रही है।
मैडम, ये कैसा मजाक कर रही हैं आप?
संजय, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ, मैं सच कह रही हूँ यार।
नहीं मैडम, कहाँ आप और कहाँ मैं, हो ही नहीं सकता कि आप मुझे इस तरह की बातें कहें।
तभी सलोनी उसका हाथ पकड़ लेती है और संजय थोड़ा घबरा जाता है।
मैडम ये क्या कर रही हैं आप? हम रोड पर हैं, सब देख रहे हैं।
देखने दो, मुझे किसी का डर नहीं है। देखो मेरी तरफ।
Madam please.
संजय, मैं सच में तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। ये कहते कहते सलोनी इमोशनल हो जाती है और रोने लग जाती है।
अरे अरे ये क्या मैडम, आप आप रो क्यों रही हैं?
क्योंकि तुम मेरी फीलिंग्स को समझ ही नहीं रहे हो संजय, मैं प्यार करती हूँ तुमसे। वहीं आसपास के लोग भी संजय और सलोनी को देखते रहते हैं।
मैडम सब देख रहे हैं।
देखने दो।
मैं तो एक ठेले वाला हूँ और आप तो अच्छे घर से हैं। आपका नाम खराब होगा मैडम।
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने कह दिया ना, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना चाहती हूँ।
मैडम मैं गरीब हूँ, मेरा घर तो आपने भी देखा ही है और मेरे घर में तो कोई सुविधा भी नहीं है।
मैं सब में एडजस्ट कर लूंगी, लेकिन तुम्हारे बिना मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगी संजय, प्लीज।
और फिर आपके मम्मी पापा वो कभी हमारे रिश्ते के लिए हाँ नहीं कहेंगे। मैं आपके लायक नहीं हूँ मैडम, प्लीज समझने की कोशिश कीजिए।
इसका मतलब तुम मुझे इनकार कर रहे हो? तो ठीक है, अगर मुझे कुछ हो गया तो उसके जिम्मेदार तुम होगे।
नहीं नहीं मैडम, ऐसा मत कहिए प्लीज।
और तुम मेरे माँ बाप की चिंता मत करो, मैं अपने आप बात कर लूंगी उनसे, तुम्हें कोई परेशानी नहीं आएगी। आखिर सलोनी जिद करके संजय को मना ही लेती है और उसे खुशी से गले लगा लेती है। संजय, अब तुम मेरे साथ हो, देखना हमारा प्यार खुशियां ही खुशियां लेकर आएगा हमारी जिंदगी में।
ठीक है मैडम।
ओफो, अब तुम मुझे मैडम बोलना बंद करो। अब हम एक साथ जिंदगी बिताने के रास्ते पर चल पड़े हैं और तुम मुझे मैडम मैडम कह रहे हो।
वो बस आदत है ना, तो इसीलिए।
आज से तुम मुझे सलोनी कहोगे, बस बात खत्म।
ठीक है सलोनी।
सलोनी वहां से सीधा अपने घर जाती है और अपनी मम्मी पापा से बात करती है। पापा, मुझे आपसे कोई बात करनी है।
हाँ बताओ बेटा, क्या बात करनी है?
वो आप मेरी शादी की बात कर रहे थे ना उस दिन, तो मैंने अपने लिए एक लड़का ढूंढ लिया है। क्या तुमने खुद ही लड़का ढूंढ लिया? हाँ मम्मी, तो क्या हुआ?
वो तो ठीक है, पर लड़का कौन है और क्या करता है?
संजय नाम है। मैं चाहती हूँ कि आप मिलकर ही उससे बात करें और मैं उसी से ही शादी करूंगी।
कोई बात नहीं, उसे बुला लेना, पहले मैं तो बात कर लूं उससे।
ठीक है, मैं कल ही उसको बुला लूंगी। वहीं रात को संजय जब घर जाता है तो वो भी सारी बात अपनी मम्मी और बहन से करता है। वो दोनों भी हैरान हो जाती हैं। संजय, ये कैसी बात कर रहा है? कहाँ वो सलोनी और कहाँ हम? हमारे घर में वो कभी खुश नहीं रहेगी। हाँ बेटा, तुम उसे मना कर दो।
मम्मी मैं हर तरीके से कह चुका हूँ, वो नहीं मानने वाली, वो खुद को नुकसान पहुंचा लेगी।
मुझे तो डर लग रहा है, न जाने वो यहाँ कैसे खुश रहेगी। हाँ बेटा, बाकी तुम्हारी जिंदगी है, मैं तो ज्यादा क्या बोलूं, बस मुझे तो बच्चों की खुशी से मतलब है।
हाँ मम्मी, देखते हैं कि आगे क्या होता है।
वहीं अगले दिन सलोनी के कहने पर संजय उनके घर जाता है और संजय के सिंपल साधारण कपड़ों से सलोनी के माँ बाप उसे पसंद नहीं करते हैं।
तो तुम हो संजय? जी नमस्ते अंकल जी, क्या काम करते हो और कितना कमा लेते हो?
पापा ये।
तुम चुप रहो, मैं बात कर रहा हूँ ना। जी मैं जूस का ठेला लगाता हूँ, ज्यादा तो नहीं कमा सकता, पर जितना तुम कमाते हो उससे ज्यादा तो हम अपने नौकरों को देते होंगे। जी बिल्कुल अंकल जी, मैं आपकी बात से इनकार नहीं कर सकता, आप ठीक कह रहे हैं, पर
तभी सलोनी के पापा गुस्से से खड़े हो जाते हैं और चिल्लाकर बोलते हैं,
जब तुम्हें पता था कि तुम्हारी औकात ही नहीं है तो क्यों मेरी बेटी को फंसाया? दफा हो जाओ इस घर से।
पापा, वहीं सलोनी खड़ी होकर संजय का हाथ पकड़ लेती है। हरगिज नहीं पापा, मैंने आपको बोला था, चाहे आपका कोई भी डिसीजन हो, शादी तो मैं संजय से ही करूंगी।
अंकल जी, आंटी जी, मैं जानता हूँ कि मैं सलोनी के लायक नहीं हूँ, लेकिन
क्या लेकिन? कुछ नहीं, मुझे सब पता है। मैंने तो पहले सलोनी को बोला था कि गरीब लोग बड़े चालू होते हैं।
चाहे तुम कुछ भी कर लो, तुम दोनों की शादी मैं कभी नहीं होने दूंगा, समझे?
पापा, ये मेरी जिंदगी है, मैं मेरी शादी का फैसला खुद लूंगी। मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ। जब मैंने कह दिया मैं संजय से शादी करूंगी तो करूंगी, बात खत्म। सलोनी और संजय घर से बाहर चले जाते हैं और संजय काफी परेशान था।
सलोनी, तुमने अच्छा नहीं किया, वो तुम्हारे माँ बाप हैं।
यार मुझे पता है मेरे मम्मी पापा कैसे हैं, उन्हें बस पैसों के आगे कुछ नहीं दिखता।
तुम छोड़ो, और तुम्हें कौन सा यहाँ रहना है, लेकिन फिर भी उनकी मर्जी के बिना तुम शादी करोगी तो हम कैसे खुश रहेंगे?
तुम्हारे साथ मैं खुश रहूंगी क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती हूँ। अब प्लीज यार, तुम भी मेरे माँ बाप की तरह मुझे लेक्चर मत दो, अभी मेरा मूड ठीक नहीं है।
अच्छा ठीक है।
शाम को सलोनी घर आती है, लेकिन अपने माँ बाप से कोई बात नहीं करती है। उसके माँ बाप उसे समझाते भी हैं, लेकिन वो किसी की नहीं सुनती। तो ठीक है, अगर तुमने जिद पकड़ ली है तो हम तुम्हें नहीं रोकेंगे,
लेकिन कल को अगर कोई परेशानी आई तो रोते हुए हमारे पास मत आना, समझी?
नहीं आऊंगी। कुछ दिनों में संजय और सलोनी एक मंदिर में शादी कर लेते हैं, जिसमें संजय के मम्मी और बहन तो आते हैं, लेकिन सलोनी के मम्मी पापा नहीं आते। तो दोनों उर्मिला का आशीर्वाद लेते हैं। तुम दोनों हमेशा खुश रहो, सुखी रहो और जल्दी से सलोनी के मम्मी पापा भी राजी हो जाएं। हाँ मम्मी जी, वो मान जाएंगे, मैं जानती हूँ ना उनको। हाँ बेटा, सब मिलकर रहते हैं तभी खुश रहते हैं। शादी के बाद सलोनी ससुराल जाती है। वो बहुत खुश थी क्योंकि उसने जो चाहा था वही हुआ था। सलोनी भाभी, हमारा घर आपके घर की तरह तो नहीं है, ज्यादा सुख सुविधा भी नहीं है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आपको हर खुशी दे सकें। हाँ दीदी, मैं यहाँ सबके साथ बहुत खुश रहूंगी और कोई भी जरूरत हो तो मम्मी और संजय को बताना, और कोई डांटे तो मुझे फोन कर देना। देखना झट से आपका बचाव करने आ जाऊंगी। <laughs> ठीक है दीदी, बस मुझे घर के काम करने आते नहीं हैं, कभी किया नहीं ना तो। कोई बात नहीं बेटा, धीरे धीरे सब सीख जाओगी, मैं तुम पर प्रेशर नहीं दूंगी। हाँ भाभी, जब जिम्मेदारी आती है तो हर कोई सीख जाता है। ठीक है। कुछ ही दिनों में काजल भी ससुराल चली जाती है। वो घर का कुछ ज्यादा काम नहीं करती थी, सारा काम उर्मिला ही संभालती थी। नया नया तो सब कुछ अच्छा ही चल रहा था, लेकिन धीरे धीरे सलोनी की थोड़ी कमियां नजर आने लगती है। मम्मी जी, घर का फ्रिज काफी पुराना हो गया है, रात भर से पानी की बोतल रखी हुई है, ठंडा ही नहीं हुआ। हाँ बेटा, काफी पुराना फ्रिज है ना, कोई बात नहीं, थोड़े टाइम में नया ले लेंगे। अभी तो गर्मियाँ चल रही है, अभी नहीं तो कब नया लेंगे, अभी ले लेते हैं। बेटा अभी तो पैसे नहीं है, कुछ टाइम तक तुम एडजस्ट कर लो। हम्म ठीक है। वहीं दो महीने से सलोनी नाश्ते में चाय और पराठा ही खा रही थी, जो उसकी सास ही बना देती थी। पर सलोनी इस नाश्ते से बोर हो गई थी। मम्मी जी, जब से मेरी शादी हुई है तब से रोज ही नाश्ते में चाय पराठा खा रही हूँ। हाँ बेटा, सभी चाय पराठे ही खाते हैं ना, लेकिन मुझे पसंद नहीं है ना। मैं तो मेरे घर पर पास्ता, सैंडविच, बर्गर ये सब खाती थी।
अच्छा बेटा, लेकिन मुझे तो ये सब बनाना ही नहीं आता।
सलोनी, अगर तुम्हें बनाना आता है तो तुम खुद बना लो, मुझे बता देना, मैं सामान ला दूंगा।
मुझे कुछ नहीं बनाना आता मम्मी जी, आप ही सीख लीजिए ना।
सलोनी, तुम मम्मी से क्यों कह रही हो? तुम खुद बना लो ना, वैसे भी सारा काम मम्मी ही करती है।
सलोनी ये बात सुनकर गुस्सा हो जाती है। ओ अच्छा, तो अब तुम मुझे ताना मार रहे हो? नहीं नहीं बेटा, इसे छोड़, आजकल की नई चीजें मुझे समझ ही नहीं आती कैसे बनती है। तू मुझे बता देना, मैं सीख लूंगी।
नहीं मम्मी, सलोनी खुद बना लेगी।
हाँ हाँ मम्मी जी, आप रहने दीजिए, आप क्यों कष्ट करेंगी, मैं अपने आप बना लूंगी, मुझे ही खाना है ना। सलोनी नाराज होकर कमरे में चली जाती है और संजय को उसकी ये हरकत अच्छी नहीं लगती। बेटा ये क्या किया, छोटी सी बात पर बहू को नाराज कर दिया।
मम्मी, मैंने तो कुछ गलत नहीं कहा, उसे भी थोड़ा समझना चाहिए ना।
बेटा अभी बच्ची है वो, समझ जाएगी धीरे धीरे, तू जा अभी बहू को मना जाकर। तभी अचानक से सलोनी चिल्लाकर संजय को आवाज लगाती है, संजय! संजय घबरा जाता है और भागकर सलोनी के पास जाता है। संजय वहां जाता है तो देखता है कि सलोनी आराम से बेड पर बैठी हुई थी।
क्या हुआ सलोनी, तुम ठीक तो हो ना?
इतनी गर्मी है, घर में ठंडा पानी भी नहीं है पीने के लिए, कम से कम फ्रिज तो ले आओ।
हाँ ले आऊंगा, बस ये कहने के लिए तुम चिल्ला रही थी।
और क्या, तो बिना चिल्लाए तो इस घर में किसी को सुनता ही नहीं है ना।
सलोनी, तुम्हें क्या हो गया है? तुम तो ऐसी नहीं थी। ऐसे मत करो प्लीज, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है।
अच्छा तो मुझे भी नहीं लग रहा है संजय, मुझे लगा था मैं तुमसे शादी करके तुम्हारे साथ खुश रहूंगी, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही हो गया।
मेरी माँ और मेरी बहन तुमसे कितना प्यार करती हैं, मैं भी करता हूँ, फिर भी तुम खुश नहीं हो। अब गरीब हो तो इसमें मेरी क्या गलती है? मैं मेहनत तो कर रहा हूँ ना।
प्लीज तुम अभी जाओ, मुझे कोई बात नहीं करनी। संजय उदास होकर अपनी मम्मी के पास चला जाता है, क्योंकि अभी सलोनी गुस्से में थी और उसे कुछ नजर नहीं आ रहा था। तभी उसे काफी गर्मी लगने लगती है, तो वो कूलर चलाने का सोचती है। एक तो एसी भी नहीं है, अब क्या ही कहूँ गरीबों से, मैं भी ना कहाँ फंस गई हूँ। जैसे वो कूलर ऑन करती है, वो ऑन ही नहीं होता। ये कमबख्त कूलर को क्या हो गया अब? संजय, संजय यहाँ आओ। वो फिर से संजय को बुलाने लग जाती है। संजय वहाँ आता है।
क्या हुआ सलोनी?
देखो ना, एक तो मेरा दिमाग वैसे ही गर्म हो रहा है, ऊपर से खटारा कूलर भी नहीं चल रहा है।
कोई बात नहीं, मैं इसकी रिपेयर करवा देता हूँ।
कब से गर्मी में मर रही हूँ, चुप बैठी हूँ, पर तुम्हें तो कुछ समझ में आता नहीं है।
हमारे घर में एसी नहीं है, ये बात तुम्हें पता है ना?
तो ये लो, एक एसी नहीं ले सकते? कभी फ्रिज खराब हो जाता है, कभी कूलर खराब हो जाता है, ढंग का खाना भी नहीं मिलता है। तभी उर्मिला वहां आती है और सलोनी को शांत करने की कोशिश करती है। बेटी शांत हो जाओ, इतना गुस्सा नहीं करते। आप तो चुप ही रहिए, आपकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। अगर आपने अच्छा नाश्ता बनाया होता तो मेरा दिमाग ही गर्म ना होता। बेटा मैं कल तेरे लिए बना दूंगी, क्यों चिंता करती है?
सलोनी, तुम मेरी मम्मी से ऐसे बात नहीं कर सकती।
मैं कुछ भी कर सकती हूँ। जब मैं मेरे माँ बाप से अपनी मर्ज़ी से बात कर सकती हूँ तो फिर ये तो तुम्हारी माँ है।
तुम बदतमीज हो गई हो सलोनी, ऐसे ही चलता रहा तो एक साथ रहना मुश्किल हो जाएगा।
ओह अच्छा, मैं मेरे माँ बाप का घर छोड़कर आई हूँ और तुम मुझे धमकी दे रहे हो। और आप मम्मी जी चुपचाप खड़ी हैं, कुछ नहीं बोल रही हैं। संजय बेटा तू चुप हो और जा काम पर जा। संजय परेशान होकर चला जाता है। ऐसी सास हो तो बेटे बहू का घर उजड़ जाता है। उर्मिला घर की शांति बनाए रखने के लिए चुप रहती है और अपनी बहू के ताने सुनती रहती है। थोड़ी देर में उर्मिला एक मैकेनिक को बुला लेती है और कूलर और फ्रिज की रिपेयर करवा लेती है। अब रिपेयर कराने वाले हाल नहीं रहे इनके, और कितना हक लेना है इनका। बेटा अभी रिपेयर से काम चल जाएगा, कुछ टाइम में नया भी ले लेंगे, चिंता मत कर। इस घर में रहकर चिंता ना करूं, ये तो हो ही नहीं सकता। अच्छी फंसी मैं तो गरीब घर में। छोड़ना। अच्छा बेटा ये बता, कौन सा पास्ता खाना है? जैसे तुझे पसंद हो वही बना दूँगी। व्हाइट पास्ता खाने हैं मुझे। ठीक है बेटा। बेचारी उर्मिला दिन भर यूट्यूब पर व्हाइट पास्ता की रेसिपी देखती रहती है और अगली सुबह नाश्ते में पास्ता बनाती है। सलोनी खुश हो जाती है। वाह मम्मी जी, पास्ता तो आपने बहुत अच्छे बनाए हैं, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। हाँ बेटा, स्पेशल बनाए हैं तुम्हारे लिए। अब तो खुश हो ना? हाँ हाँ खुश हूँ मैं।
शुक्र है, तुम्हारा खुश होना तो बहुत ज़रूरी है। ऐसे नाराज़ मत हुआ करो सलोनी, घर में सब तुमसे बहुत प्यार करते हैं।
हाँ बेटा, ऐसा गुस्सा करने से तो रिश्ते खराब ही होते हैं। अच्छा ठीक है, नहीं करूंगी, बस मैं थोड़ी शॉर्ट टेम्पर्ड हूँ तो कभी कभी मुझे ज्यादा गुस्सा आ जाता है।
कोई बात नहीं, आदत में थोड़ा सुधार करो, तुम्हारे लिए भी और हमारे लिए भी अच्छा रहेगा।
ठीक है, अब गुस्सा नहीं करूंगी। खैर अभी तो सब सही था, लेकिन क्या सच में सलोनी अपने गुस्से पर काबू रख पाएगी? ये तो हमें आगे ही देखने को मिलेगा। कुछ टाइम बाद काजल प्रेग्नेंट हो जाती है और प्रेगनेंसी के सातवें महीने में वो अपने मायके में रहने लगती है। सलोनी भाभी, आप तो बहुत लकी हैं जो आपकी सास आपके साथ है। मैं अपनी सास को बहुत मिस करती हूँ। अच्छा, मुझे तो लगा बहू कभी सास को मिस करती ही नहीं। <laughs> ऐसा नहीं है, मेरी सास तो बहुत अच्छी है, मेरा बहुत ख्याल रखती थी, लेकिन भगवान ने उन्हें अपने पास बुला लिया। ओह, फिर तो बुरी बात ही है। हाँ बिल्कुल, सास की तो कदर करनी चाहिए। सास को बहू की जरूरत होती है और बहू को सास की जरूरत होती है। हाँ बिल्कुल ठीक कहा मम्मी। अच्छा, मुझे तो ऐसा नहीं लगता। कोई बात नहीं बेटा, लगने लग जाएगा, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा। तभी मोहल्ले में कोई कपड़े बेचने वाला आता है। मम्मी देखो, बाहर कपड़े वाला आया है, चलो चलो देखते हैं। हाँ आ जा सलोनी, तू भी ले ले। क्या गली से कपड़े? ना, मैं तो कभी ना लूं, ये कपड़े तो गरीबों के लिए ही होते हैं। ये बात सुनकर काजल और उर्मिला एक दूसरे का मुंह देखने लग जाती हैं, लेकिन कुछ नहीं कहती।
और दोनों बाहर कपड़े देखने चली जाती है। ओहो, कैसे बेकार लोग हैं ये, गली से कपड़े ले लेते हैं। हाँ खैर मुझे क्या। वहीं अब काजल ज्यादातर रेस्ट पर ही रहती थी और उसे कोई काम भी नहीं होता था। इसी कारण सलोनी उससे चिढ़ने लगती थी। मम्मी जी, काजल दीदी वापस कब जाएंगी? बेटा, अभी तो उसकी डिलीवरी होगी, उसके कुछ टाइम बाद ही जाएगी। अच्छा तो ससुराल में ही डिलीवरी करवा ले। बेटा, तुम्हें पता है ना उसकी सास नहीं है, वहाँ उसका ख्याल कौन रखेगा? आखिर औरत का होना भी तो जरूरी है ना उसके साथ। तो फिर घर में नर्स रख ले, यहाँ पर कितने टाइम से रह रही है, आजकल तो काम भी नहीं करती कोई। उर्मिला को ये बात बहुत ही बुरी लगती है। बेटा, ये उसका घर है, उसका मायका है, यहाँ नहीं आएगी तो कहाँ जाएगी? क्यों, मैं मायके जाती हूँ क्या? मेरा तो उनसे कोई बोलचाल भी नहीं है। मैं चाहती हूँ तू भी अपने मम्मी पापा से बात करे, मिले उनसे। नहीं, मुझे कोई जरूरत नहीं, बस मैं तो काजल दीदी का ही कह रही थी, जल्दी से चली जाए, ये ज्यादा दिन रहना भी अच्छा नहीं लगता ना। वहीं काजल ये बात सुन लेती है और उसे काफी बुरा लगता है। कुछ टाइम में काजल की डिलीवरी हो जाती है और एक प्यारी सी बेटी पैदा होती है। घर में सब बहुत खुश थे, लेकिन अब उर्मिला सलोनी पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाती थी। एक दिन सलोनी किचन में जाती है और देखती है कि नाश्ते में कुछ भी नहीं बना हुआ। आज तो मम्मी जी ने नाश्ता भी नहीं बनाया है, बस हर वक्त काजल दीदी की सेवा में लगी रहती है। जाकर पूछती हूँ। सलोनी कमरे में जाती है। संजय छोटी बच्ची को संभाल रहा था और उर्मिला अपनी बेटी के सिर में मालिश कर रही थी।
आओ सलोनी, तुम भी लो गुड़िया को।
नहीं मम्मी जी, आज आपने नाश्ता नहीं बनाया? हाँ बेटा, थोड़ा काजल की देखभाल कर रही थी तो लेट हो गई।
सलोनी, तुम खुद बना लो ना, देख रही हो ना कि दीदी की डिलीवरी के बाद से काम काफी हो जाता है, तो मम्मी को टाइम नहीं मिल पाता।
सलोनी ये बात सुनकर चिढ़ जाती है। तो मैं क्या करूं, अब सब काम मैं ही करूं? जब से दीदी आई है खुद कुछ नहीं करती है, बोझ बनकर रह गई है।
ये तुम कैसी बातें कर रही हो दीदी से? माफी मांगो अभी।
माफी मांगे मेरी जूती, मैं अपना नाश्ता खुद बना लूंगी। सलोनी किचन में जाकर नाश्ता बनाने लग जाती है। वहीं उर्मिला और काजल परेशान हो जाती है, लेकिन संजय को काफी गुस्सा आ रहा था। हे भगवान, बहू तो फिर से नाराज हो गई। मम्मी आप जाओ ना, मनाओ भाभी को।
मम्मी रहने दो, और दीदी आप भी इतना परेशान मत हो, सलोनी की तो आदत हो गई है, ये कुछ ज्यादा ही सिर पर चढ़ गई है।
नहीं नहीं बेटा, ऐसे मत बोल।
उसे दिखता नहीं है कि घर में कितना काम है, आपका हाथ बटाने की बजाय आपको ही ऑर्डर मारती रहती है।
बेटा वो बड़े घर से है, अमीर घर से है, उसे ये सब नहीं पता है।
तो इतने महीने हो गए, अभी नहीं सीखेगी तो कभी नहीं सीख पाएगी। कोई जरूरत नहीं है उसे ज्यादा सिर पर चढ़ाने की।
सलोनी के बर्ताव से संजय काफी गुस्सा हो गया था और वो सलोनी से कोई भी बात किए बिना सीधा काम पर चला जाता है। वहीं अब दिन ब दिन सलोनी अपनी ननद और सास के खिलाफ होती जा रही थी और उनसे अच्छे से बात भी नहीं करती थी। मेरी ननद और सास ने तो मेरा जीना हराम कर रखा है, मुझे कुछ तो करना ही होगा, क्या करूं? तभी उसे एक ख्याल आता है, मम्मी पापा से बात करती हूँ इस बारे में, शायद वो मेरी प्रॉब्लम सॉल्व करवा दे। तो सलोनी अपने पापा को फोन करती है और उसके पापा फोन उठाते हैं।
अगले episode में देखेंगे कि सलोनी के पापा उससे क्या बात करते हैं और क्या सलाह देते हैं। क्या सलोनी की जिंदगी में कोई बदलाव आएगा या वो अपना ही नुकसान कर बैठेगी? सोनाली के पापा जैसे ही फोन उठाते हैं वो खुश हो जाती है। कॉल पर, हेलो पापा, कैसे हैं आप?
कौन बोल रहा है?
पापा मैं हूँ सोनाली।
कौन सोनाली? मैं किसी सोनाली को नहीं जानता। सॉरी, रॉन्ग नंबर।
इतना कहकर सोनाली के पापा फोन रख देते हैं और सोनाली गुस्सा हो जाती है। ये क्या, पापा मुझसे अभी तक नाराज हैं, अब क्या करूं? मम्मी को फोन करती हूँ। तो सोनाली अपनी मम्मी को फोन करती है, वो कॉल उठाती है। कॉल पर, हेलो कौन? मम्मी कैसी हैं आप? मैं सोनाली बोल रही हूँ। आपने मेरा नंबर सेव नहीं कर रखा है क्या? अब क्यों फोन कर रही हो यहाँ पर? मम्मी मुझे बात करनी है, याद आ रही थी आपकी। पापा ने तो बात भी नहीं की मुझसे। क्यों करे तुमसे बात? भूल गई क्या करके गई थी तुम हमारे साथ? मम्मी प्लीज मुझसे बात करो, मैं बहुत परेशान हूँ। तो हम क्या करें? तुमने तो कहा था कि कोई परेशानी होगी तो हमसे बात नहीं करोगी, तो अब यहाँ फोन मत करना। इतना कहकर सोनाली की मम्मी भी फोन रख देती है और सोनाली को बहुत गुस्सा आता है। ये मेरे माँ बाप है या मेरे दुश्मन? मेरी परेशानी भी नहीं समझ रहे। कोई बात नहीं, मुझे भी जरूरत नहीं है इनकी। तभी काजल वहां आती है। भाभी आप मुझसे नाराज हैं क्या? पता नहीं। भाभी आप नाराज मत होइए, मैं जानती हूँ कि मेरी वजह से घर का माहौल खराब हो रहा है, इसीलिए मैं जा रही हूँ। ओह शुक्र है दीदी, जाने का नाम तो लिया आपने, इतने महीने हो गए हैं। हाँ भाभी, बस मैं सामान पैक कर रही हूँ, मनीष मुझे लेने आ जाएंगे। अच्छी बात है। एक बात कहूँ भाभी आपसे? हम्म, क्या है? आप घर में खुश रहा करो मम्मी और भैया के साथ। मैं अब घर में ज्यादा दखल अंदाजी नहीं दूंगी। कभी याद भी आएगी तो बस दो चार घंटे के लिए मिलने आ जाऊंगी आप सबसे। नहीं नहीं, मुझसे तो क्या मिलने आना, अपनी मम्मी और भैया से ही मिल लेना। ठीक है भाभी, ध्यान रखना अपना। हाँ रख लूंगी, आप ना भी कहती तो भी रख लेती। वहीं शाम के वक्त मनीष कार में आता है और काजल और अपनी बेटी को वहां से ले जाता है। शुक्र है गई दीदी, अब तो आपको मेरा ख्याल आएगा मम्मी जी। ऐसी बात नहीं है बेटा, डिलीवरी वाला टाइम था तो एक बार काम बढ़ जाता है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम्हें भूल गई हूँ। रहने दीजिए मम्मी जी, अपनी बेटी के चक्कर में बहू का तो ख्याल ही नहीं रहा आपको। सब देख लिया मैंने। तुम गलत समझ रही हो बेटा, तुम्हारी डिलीवरी होगी तभी पता लगेगा। हाँ हाँ ठीक है, अब आज तो खाना बना ही लेना आप, मैं किसी काम से बाहर जा रही हूँ। ठीक है बेटा। सोनाली बाजार चली जाती है। वहीं उसके पास उर्मिला की तीन चार बार कॉल आती है, लेकिन वो कॉल नहीं उठाती। पता नहीं मम्मी जी क्यों कॉल कर रही है, मैं नहीं उठा रही। सोनाली रात के आठ बजे तक घर आती है और देखती है कि किचन में कुछ भी खाना नहीं बना हुआ। मम्मी जी, मम्मी जी, कहाँ हैं आप? वो उर्मिला के कमरे में जाती है और देखती है उर्मिला बेड पर सो रही थी। बेटा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तभी मैं तुम्हें फोन कर रही थी कि बाजार से कुछ खाने के लिए ले आना या जल्दी आकर बना लेना। बड़ा अच्छा बहाना है, आपकी बेटी थी तब तो आपसे सारा काम हो रहा था, आज मैंने कह दिया तो आपके ऊपर बोझ आ गया। नहीं बेटा, सच कह रही हूँ, देख तो मेरा शरीर कितना गर्म हो रहा है। रहने दीजिए, सब पता है मुझे, क्या चलता है आपके दिमाग में। सोनाली अपनी सास पर चिल्ला रही थी। इतने में संजय भी घर आ जाता है और ये सब देखकर गुस्सा हो जाता है।
सोनाली, ये तुम कैसे बात कर रही हो मम्मी से?
देखो ना, आज दीदी घर से गई और मम्मी जी ने एक काम तक नहीं किया। मैं भी बाजार से अभी आई हूँ।
मम्मी, आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, क्या हुआ आपको?
बेटा मुझे बहुत बुखार है, उठा ही नहीं जा रहा। मैंने फोन भी किया था सोनाली को, लेकिन हाँ नहीं उठाया, नहीं करनी थी मुझे आपसे बात, और लगाओ शिकायतें। तभी संजय गुस्से में सोनाली पर हाथ उठाने वाला होता है, लेकिन वो रुक जाता है। संजय, ये क्या कर रहा है? पागल हो गया क्या? गलती मत करना मुझ पर हाथ उठाने की, वरना अच्छा नहीं होगा। ये सब देखकर उर्मिला बेहद दुखी हो जाती है। मुझे बिल्कुल नहीं रहना अब मम्मी जी के साथ। अभी कभी मेरा सारा सामान ऊपर वाले पोर्शन में शिफ्ट करो। नहीं नहीं बेटा, ऐसा मत कर, ऊपर कहाँ अकेली रहेगी, हम तीन ही तो लोग हैं, उसमें भी बढ़ जाएंगे क्या? हाँ बिल्कुल, वहाँ मेरे मम्मी पापा मेरा साथ नहीं दे रहे, गरीबों के घर आ गई, अब मैं कहाँ जाऊँ? इसी घर में रहूंगी अलग।
सोनाली, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम हद से बाहर जा रही हो।
मैं ऐसे ही करूंगी। मम्मी जी समझा लीजिए अपने बेटे को, वरना अच्छा नहीं होगा। ये कहकर सोनाली अपना सारा सामान अलग करने लगती है और ऊपर वाले पोर्शन में रहने चली जाती है। वहीं उर्मिला बार बार संजय को समझा रही थी, संजय बेटा, बहू को अभी कुछ समझ नहीं आएगा, वो गुस्से में है, वो जैसा कह रही है कर ले।
मम्मी, मैं क्यों अलग हूं आपसे? उसे रहने दो अकेली।
बेटा कहाँ अलग हो रहा है, एक ही घर में तो रह रहे हैं, शुक्र कर वो किसी और घर में जाने का नहीं कह रही।
लेकिन मम्मी।
बेटा वो तेरे लिए सब कुछ छोड़ कर आई है, बहू खुश रहनी चाहिए, मुझे कोई नाराजगी नहीं है, मैं हाथ जोड़ती हूँ।
नहीं नहीं मम्मी, ये आप क्या कर रही हैं?
तो अपनी मम्मी के कहने पर संजय मान जाता है और वो भी दुखी होकर अपने कपड़े लेकर ऊपर वाले पोर्शन में रहने लगता है। सोनाली भी खुश थी कि संजय उसके साथ रहने आ गया था। Thank you Sanjay, मुझे लगा कि तुम मुझे छोड़कर अपनी माँ को चुनोगे।
ना तो मैं तुम्हें छोड़ सकता हूँ ना ही मम्मी को, लेकिन तुमने ये अच्छा नहीं किया आज।
अरे अभी तो सब ठीक है, अब कोई परेशानी नहीं होगी, मैं भी खुश रहूंगी और तुम्हें भी खुश रखूंगी। लेकिन सोनाली जैसा सोच रही थी वैसा कुछ होने वाला नहीं था, क्योंकि अलग रहने से घर का सारा काम उसी पर आ गया था। वहीं कुछ टाइम बाद सोनाली भी प्रेग्नेंट हो गई थी। ये बात जैसे ही उर्मिला को पता लगती है वो उसके पास जाती है। सोनाली बेटा, मैं बहुत खुश हूँ, संजय ने बताया तुम प्रेग्नेंट हो। हाँ मम्मी जी, ताजा खबर पहुंच जाती है आपके पास तो। बेटा तुझे क्या पता दादी बनने की क्या खुशी होती है। अब तुम अपना ध्यान रखा करो, और मैं तो कहती हूँ अब गुस्सा छोड़ और नीचे मेरे साथ ही रह ले। नहीं मम्मी जी, अब मैं और संजय एक साथ खुश हैं, आपके साथ रहेंगे तो फिर झगड़ा होगा। बेटा कैसे काम करेगी, अभी कुछ टाइम में पेट दिखने लगेगा, सौ दिक्कत हो जाती है प्रेगनेंसी में। मैं इतनी कमजोर नहीं हूँ, कहा ना कर लूंगी सब कुछ। उर्मिला उसे काफी समझाती है, लेकिन सोनाली नहीं मानती। खैर पांच महीने और निकल जाते हैं और अब सोनाली को काम करने में बहुत दिक्कत आ रही थी और वो ज्यादा चिड़चिड़ी रहने लगी थी।
संजय, मुझसे अब काम नहीं होता, तुम खाना बाहर से ही ले आया करो।
बाहर का खाने से बच्चे को नुकसान हो सकता है।
तो क्या करूं, मुझसे काम नहीं होता।
तो मम्मी ने तुमसे कहा था ना कि नीचे रह लो, तुम क्यों नहीं रहती हो?
क्यों रहूं? अब देखो इतने टाइम से तुम्हारे और मेरे बीच में सब कुछ ठीक तो चल रहा है।
तुम्हें क्या पता मेरे मन पर क्या बीत रही है। खैर छोड़ो, जब तुम माँ बन जाओगी ना तभी तुम्हें समझ में आएगा।
अरे लेकिन खाने का तो बताओ, मैं क्या करूं?
बस तुमने कह दिया ना, बाहर से ले आऊंगा, बात खत्म। अब मुझसे झगड़ा नहीं होता।
हाँ, कितने समझदार हो गए हो तुम। अब सोनाली ने खाना बनाना भी बंद कर दिया था और रोज उनका खाना बाहर से आता था। कुछ दिनों में सोनाली को बाहर के खाने से दिक्कत होने लगी थी। बेटा, आजकल रोज बाहर से खाना आता है, ये अच्छा नहीं है सोनाली और बच्चे के लिए।
हाँ मम्मी, सोनाली का खाना पच नहीं रहा, ना उससे अब कोई काम होता है, पर अब मैं चुप ही रहता हूँ।
चिंता मत कर बेटा, आज से मैं सब संभाल लूंगी, तू बेफिक्र रह। उर्मिला रोज उसे खाना बनाकर दे जाती थी और सोनाली भी चुपचाप खा लेती थी। वहीं उर्मिला उसके घर की सफाई और कपड़े धोने का काम भी कर देती थी। मम्मी जी, मैं तो आपको कोई काम करने का कह नहीं रही, फिर भी आप रोज क्यों करती हैं? हाँ बेटा, मैं मेरी इच्छा से कर रही हूँ, तू बस आराम कर। ठीक है, बस कल को गिनाना मत मुझे ये सब। ठीक है। सोनाली को सातवां महीना चल रहा था। एक दिन काजल अपने पति मनीष के साथ उर्मिला से मिलने के लिए आई हुई थी। मम्मी, क्या मैं भाभी से मिलने ऊपर चली जाऊं? हाँ बेटा चली जा, लेकिन वो तो मेरा भी ऊपर जाना पसंद नहीं करती है, पर मेरा उनसे मिलने का मन करता है ना, मैं जाती हूँ। मनीष, आप भी चलिए ना साथ में।
नहीं नहीं काजल, तुम ही चली जाओ, अब मैं यही इंतजार कर रहा हूँ।
तभी अचानक से सोनाली के जोर जोर से चीखे मारने की आवाज आती है। हे भगवान, क्या हो गया सोनाली को? चलो जल्दी। तो सभी भागकर ऊपर जाते हैं और देखते हैं कि सोनाली दर्द से तड़प रही है। मम्मी जी, बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है। मनीष, जल्दी से हेल्प करो, भाभी को हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। हाँ, इसके तो सातवें महीने में ही लेबर पेन शुरू हो गया, जल्दी चलो। तो सभी मनीष की कार में हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। काजल संजय को भी फोन कर देती है। डॉक्टर साहब, सातवें महीने में लेबर पेन शुरू हो गया, सब ठीक तो है ना?
देखिए, अभी हम कुछ कह नहीं सकते, आप लोग थोड़ा इंतजार करिए।
डॉक्टर साहब, मेरी भाभी को कुछ नहीं होना चाहिए, प्लीज। डॉक्टर वहां से चला जाता है। थोड़ी देर में एक नर्स बाहर आती है। मेरी बहू ठीक तो है ना? हाँ हाँ, बधाई हो, लड़का हुआ है। माँ बच्चा दोनों ठीक है ना? अरे हाँ, चिंता मत कीजिए, बस बच्चा सातवें महीने में हो गया तो थोड़ा ऑब्जर्वेशन में रखना होगा, लेकिन बच्चा भी ठीक है और आपकी बहू भी। तेरा लाख लाख शुक्र है प्रभु। मम्मी, ये तो बहुत खुशी की बात है कि दोनों स्वस्थ हैं। तो सभी बहुत खुश थे कि सोनाली और बच्चा दोनों ठीक है। तभी संजय भी वहां आ जाता है। उसे सब बताया जाता है। वो भी काफी खुश था। दो दिन बाद सोनाली सभी के साथ घर आती है। मैं ऊपर नहीं रहूंगी।
क्या हुआ?
तभी सोनाली रोने लग जाती है क्योंकि उसे अपने किए पर बहुत पछतावा हो रहा था। मम्मी जी, मुझे माफ कर दीजिए, मैं बहुत गलत थी। दीदी, आप भी मुझे माफ कर दीजिए। नहीं नहीं भाभी, ऐसा मत कहिए, हमें आपसे कोई नाराजगी नहीं है। मैं कितना तड़प रही थी। आप सभी मुझे हॉस्पिटल लेकर गए और मम्मी जी ने मेरा इतना ध्यान रखा, लेकिन मैं अपने घमंड में ही रही। कोई बात नहीं बेटा, बच्चों से गलतियां हो जाती है। आपकी वजह से आज मैं और मेरा बच्चा जिंदा है। मैं आपके जितने गुण गाऊं उतने कम है। मैं हाथ जोड़ती हूँ, आप सब मुझे माफ कर दीजिए। अब से मैं सबके साथ मिलकर रहूंगी।
बहुत अच्छी बात है सोनाली, तुम्हें समझ तो आई।
हाँ संजय, मुझे बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। इन्होंने तो मुझे और मेरे बच्चे को जिंदगी दी है। उस दिन मम्मी जी, दीदी, मनीष जी ना होते तो न जाने मेरा और मेरे बच्चे का क्या होता। अब सब कुछ ठीक हो गया था और सोनाली को भी सीख मिल गई थी। वो अपने ससुराल में बेहद खुश रहने लगी थी और इसी तरह प्यार से वक्त गुजरता जा रहा था। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.